अनियंत्रित बोलेरो कार तकराई महुआ के पेर से पांच की मौत आठ घायल, घायलों में चार को किया रैफर एक ही परिवार के हैं मृतक, ग्राम किता खिरा के पास हुआ सड़त हादसा टीकमगर मार्ग पर बुधवार की रात्री करीब बारा बजे एक बोलेरो कार अनियंत्रित होकर महुआ के पेर से जातकराई, जहां इस घटना में पांच लोगों की मौत हो गई है मृतक एक ही परिवार के लोग बताय जा रहे हैं ये दर्दनाक हादसा उस समय हुआ जब ये लोग जतारा की ओर जा रहे थे वही जिला अस्पताल में पांचों मृतकों के शवों का सुबह पुलिस ने पंच नामा पी एम कराकर शव परिजनों को सौप दिया है जानकारी के अनुसार इस घटना में आठ लोग गंभीर रूप से घायल हुए है जिन में चार को जिला अस्पताल से जहासी रेफक किया गया है और चार घायलो का जिला अस्पताल में ही इलाज चल रहा है जानकारी के अनुसार ग्राम मबई निवासी एक ही परिवार के कुछ लोग गमी में जतारा की ओर बोलेरो से जा रहे थे उसी दौरान रातरी करीब बारा बजे ये बोलेरो ग्राम किता खेरा के पास अन्यंत्रित होकर महुआ के पेर से जातक रहे इस घटना में विनोग पुत्र लक्ष्मी लोधी उम्र 30 वर्ष, मोती लाल पुत्र बुद्धा लोधी 48 वर्ष, प्रेम बाइपत्नी बाबुलाल लोधी 48 वर्ष, राजेश पुत्र बाबुलाल लोधी 28 वर्ष, एवं गुर्दी बाइपत्नी बुद्धा लोधी उम्र 55 आदी की मौत हो गई है और आठ लोग इस घटना में घायल हुए हैं घायलों में चार को जासी रेफ़ किया गया है और चार का जिला अस्पताल में इलाज जारी है राज इंडिया 18 के लिए जमील खान टीकमगर ती कमगर के नजदी की गराम मवई के राजपूर समाज के लोग है और ऐसी जानकारी जो लगी है सुबई सुबई लगी हम जैसे ही देखा फेस्बुक में तो इनका कोई रिष्तेदार वहां राजनगर जतारा के आगे वहां रहते थे उनको उन्होंने भी सुचाइट किया हुआ था इसकारण उनको देखने के लिए परिवार के लोग सब मुगा के पेड़ में कैसे आतो रात की जपकी में आई यह नीद या ज्यादा लोग बैठे थे जो भी घटना रही हो और गाड़ी लहरा करके मुगवा के पेड़ में लगी जिसमें और इस पॉत पांस लोगों की डेथ हुई है चार ज्यादा इंजर्ड हुए है और चार क प्रिट्की हो गई आपके एक से एक खवर जहां तक पहुंचना चाहिए तो पहुंच सकती है और बस एक से जनुरी है हम लगातार सच दिखाते आरए हैं क्योंकि हम मिट्च मसाला नहीं सच दिखाने का प्रियास करते हैं राज इंडिया 18 लगातार लोगप्रिय होता क्योंकि आपका विश्वास हमें लोगप्रिय बना रहा है और हम आपके विश्वास को इसी तरह बनाय रखने का प्रियास करेंगे नमस्कार